Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे टाइम, स्पीड और distance के क्वेश्चन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि RPF लोको पायलट का एग्जाम होगा और ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है बेसिक है, जिससे कि आप सीख जाओगे चेंज करने का तरीका क्या होता है। प्रश्न है, एक कार की गति चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, इसकी गति मीटर पर सेकंड में कितनी होगी? देखो गति को पूछा है मीटर पर सेकंड में, तो यहां पे एक चीज आपको याद होनी चाहिए कि किलोमीटर से आप मीटर में यदि चेंज कर रहे हैं, किलोमीटर से मीटर में चेंज कर रहे हैं, किलोमीटर एक बड़ी यूनिट है, मीटर छोटी, तो बड़ी यूनिट से आप छोटी यूनिट में जब चेंज करेंगे, छोटी यूनिट में जब चेंज करेंगे तो क्या करोगे, पांच बट्टे अठारह से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। अगर आप मीटर से किलोमीटर में जब चेंज करोगे, यानी कि छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में, छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में चेंज करोगे तो क्या करोगे, अठारह बट्टे पांच से मल्टीप्लाई करोगे। अब इसको याद रखना आसान है, जब आप छोटी यूनिट में चेंज करोगे तो छोटी संख्या ऊपर रखोगे पांच, अठारह और पांच में पांच छोटी संख्या है, तो जब छोटी यूनिट में चेंज करोगे छोटी संख्या ऊपर रखोगे, और जब बड़ी यूनिट में चेंज करोगे तो बड़ी संख्या ऊपर रखोगे। याद भी आसानी से हो गया होगा। अब पूछ रहा है एक कार की गति चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, तो ये जो चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है ना, मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए, यानी कि किलोमीटर से मीटर में बदलने के लिए, छोटी यूनिट में बदलने के लिए छोटी संख्या ऊपर रखते हैं, यानी कि पांच बट्टे अठारह। क्लियर है ना। अब अठारह से डिवाइड करूंगा, अठारह त्रिक का चौवन होता है और तीन का मल्टीप्लाई मैं करूंगा पांच से, तो तीन पंजे पंद्रह, तो इसकी चाल क्या हो जाएगी, पंद्रह मीटर प्रति सेकंड। ये आपके सवाल का आंसर आ जाएगा। देखो डी ऑप्शन में दिया गया है, ये बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर है ना सभी को। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, ए और बी 20 किलोमीटर दूरी पर हैं। कौन कौन, ए और बी, इनकी जो दूरी है ये 20 किलोमीटर है, 20 किलोमीटर की दूरी पर है। ए 4 किलोमीटर पर घंटा, ए की जो चाल है वो 4 किलोमीटर पर घंटा की है, और बी की जो चाल है वो 6 किलोमीटर प्रति घंटा है। 4 किलोमीटर प्रति घंटा, 6 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। बोला है गति से चल सकता है यदि वे प्रातः 7 बजे एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते हैं। ये सुबह के 7 बजे, प्रातः का मतलब क्या होता है, सुबह के 7 बजे, यानी कि सुबह के 7 बजे ये और ये, ये दोनों सुबह के 7 बजे एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते हैं। ये इधर चलेगा तो ये इधर चलेगा, ठीक है। तो चलना शुरू करते हैं तो वे कम मिलेंगे, वो आपस में कम मिलेंगे। देखिएगा कब मिलेंगे? 20 किलोमीटर की दूरी है, ये इसकी चाल 4 किलोमीटर पर घंटा है तो ये एक घंटे में 4 चलेगा। ये भी 7 बजे चला है, ये एक घंटे में कितना चल रहा है? 6, ये एक घंटे में 6 चलेगा। तो दोनों मिलकर के एक घंटे में 10 किलोमीटर चलेंगे। और जबकि दूरी कितनी है? 20 किलोमीटर की, तो अभी तो एक घंटे में 10 किलोमीटर तय हुई है। फिर क्या हुआ, फिर दूसरे घंटे में ये 4 चलेगा और ये दूसरे घंटे में 6, दोनों को जोड़ दिया हमने, दोनों को जोड़ देंगे तो ये दूसरे घंटे में भी 10 किलोमीटर की दूरी तय कर लेंगे। तो टोटल 20 किलोमीटर की दूरी को तय करने में कितना समय लगा है? 2 घंटे का समय लगा है। तो ये 7 बजे चलना इन्होंने शुरू किया था और 2 घंटे के बाद ये मिलेंगे, तो कितने बजे मिलेंगे भाई? 7 बजे चलना शुरू किया है, 2 घंटे बाद मिलेंगे मतलब 9 बजे मिलेंगे। लेकिन सुबह के 7 बजे चलना शुरू किया था तो सुबह के 9 बजे मिलेंगे, यानी कि 9 AM पर। बात समझ में आ गई होगी। सी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। इस तरीके के सवाल में आप कोई भी कंफ्यूजन मत रखना, आसानी से हो जाते हैं। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए बी से दोगुनी गति से दौड़ता है तथा बी सी से तिगुनी गति से दौड़ता है। सी द्वारा 72 मिनट में तय की गई दूरी को तय करने में ए कितना समय लेगा? तीन व्यक्ति हैं ए, बी और सी, ये तीन व्यक्ति हैं, ठीक है। अब यहां पे जो कहा गया है कि जो बी है वो सी से तिगुनी गति से, जो बी है सी से तिगुनी गति, अगर सी की गति 1 है तो बी की तिगुनी गति यानी कि 3 हो जाएगी। ए बी से दोगुनी गति से, जो ए है ना बी से दोगुनी गति, बी की 3 है तो इसकी दोगुनी 6 हो जाएगी। ये क्या है? गति का अनुपात यानी कि चाल का अनुपात, ठीक है। चाल का मतलब स्पीड, चाल मतलब स्पीड। अब स्टील स्पीड का जस्ट अपोजिट होता है टाइम का अनुपात, तो हम टाइम का अनुपात निकाल लेते हैं। ए का निकालेंगे तो ए को छिपा लेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई तीन एक कम तीन। बी का निकालेंगे तो बी को छिपा लेंगे, इनका मल्टीप्लाई छह कम छह। ए का निकालना है तो ए को छिपा लेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई छह त्रिक का अठारह। समझ में आ गया ना कैसे करते हैं? चलो अब ये हो गया टाइम का अनुपात। अगर ये कट के छोटा हो सकता है तो इसे काट के हम छोटा कर लेंगे। तीन एक कम तीन, तीन दूने का छह, तीन छिंग अठारह, कट के छोटा हो गया। बोला गया है प्रश्न में सी द्वारा बहत्तर मिनट में तय की गई दूरी को, सी द्वारा कितने में तय हो रही है? बहत्तर मिनट में, बहत्तर सॉरी सी द्वारा बहत्तर, और सी कितना है अनुपात में एक, सी कितना भैया अनुपात में छह है, सॉरी सी अपना टाइम अनुपात में छह है और यहां रियल में कितना बारह, तो छह अनुपात की वैल्यू बारह है तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी हो जाएगी? बारह छिंग बहत्तर, यानी कि छह से इसमें डिवाइड कर देंगे मालूम हो जाएगा। एक अनुपात की वैल्यू बहत्तर बारह है। बोला है एक कितना समय लेगा भाई, ए का रेशियो एक है तो बारह कमल पे एक से कर दो, बारह ही हो जाएगा।
डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। बी पूछ ले कितना समय लेगा, बी का रेशियो दो है, बारह दूने का चौबीस, ये चौबीस मिनट लेगा। सी का पूछे बारह छिंग बहत्तर, सी तो पहले से ही बहत्तर ले रहा था, अब भी बहत्तर ही लेगा। तो हमसे ए का पूछा गया था, हमने बता दिया। और इस तरीके का सवाल कभी भी आ जाए तो आप उसमें गलती बिल्कुल मत करना। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति एक यात्रा में पहले 200 किलोमीटर की दूरी को 50 किलोमीटर पर घंटे की गति से तथा अगले 200 किलोमीटर की दूरी को भी 70 किलोमीटर पर घंटे की गति से तय करता है, तो 400 किलोमीटर की यात्रा में औसत गति ज्ञात कीजिए। देखिए, कोई इस स्थान से लेकर इस स्थान तक की कोई दूरी है। जब वो व्यक्ति गया था 200 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए, 200 किलोमीटर, तो कितनी क्या चाल से गया था? 50 की चाल से गया था भाई, इधर गया था 50 की चाल से। और जब वो वापस लौटा, 200 किलोमीटर तय कर ली, जब वो वापस लौटा है, वही 200 किलोमीटर की दूरी उसने कैसे तय की है? वही 200 किलोमीटर की दूरी उसने 70 की चाल से तय की है। तो 200 किलोमीटर गया था, 200 वापस आया, टोटल दूरी उसने 400 किलोमीटर तय की है। 400 किलोमीटर की यात्रा हो गई ना ये। औसत गति पूछ रहा है, तो औसत के लिए जो फॉर्मूला होता है मैं यहां पे लिखवा रहा हूं, जिनको नहीं मालूम हो लिख लेना। औसत बराबर टू एक्स वाई बटे में एक्स प्लस वाई होता है। आप रखो टू इंटू एक्स, जो एक्स है वो पहले वाली चाल, वाई है बाद वाली चाल। एक्स आपका 50, वाई आपका 70, बटे में एक्स और वाई को जोड़ेंगे, यानी कि 50 और 70 को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 120। अब इससे सरल कर लीजिए, आंसर आ गया, बस समझिए। जीरो से जीरो कट गया, दो से कटा दूंगा बारह को तो छह बार में कट जाएगा ना, दो से बारह कट गया छह बार में, दो से कटेगा तीन बार में, दो से कटेगा पच्चीस बार में। अब देखो पच्चीस का और सात का पहले मल्टीप्लाई कर लो, सात पंजे पैंतीस का पांच, कैरी का तीन, सात दूनी चौदह और तीन अठारह, एक सौ पिचासी, तीन से डिवाइड करना है, ठीक है। तीन से हम क्या करेंगे, इसमें डिवाइड करेंगे, या फिर कोई इसमें गलती हो गई उसे देख चेक कर लेते हैं। जीरो से जीरो कट गया, दो से छह कट गया था तीन बार में, ठीक है, दो से बारह कटा था छह बार में। फिर हमने क्या किया, दो से इसको काटा, दो से इसको काटा, पच्चीस का सात पंजे पैंतीस का पांच, कैरी का तीन, सात दूने का चौदह, चौदह में तीन जोड़ेंगे तो गलती यहीं पे हो रही है ना, चौदह में तीन जोड़ेंगे तो सत्रह होगा, सत्रह होगा, ठीक है ना, वही मैं सोच रहा था कोई गलती हो रही है, सत्रह होगा। अब एक सौ पचहत्तर में तीन से डिवाइड करना है, कटाओ भाई, तीन पंजे पंद्रह, सत्रह में से पंद्रह गया, दो बचेगा, दो में पांच लगा देंगे पच्चीस, तीन अट्ठे चौबीस, पच्चीस में से चौबीस गया, एक बचेगा, जाएगा नहीं, दशमलव लगेगा, दस हो जाएगा, तीन त्रिक्का नौ। देखो अट्ठावन दशमलव तीन किसमें है, अट्ठावन दशमलव तीन जो कि आपके डी ऑप्शन में दिया गया है। तो कभी भी आप कैलकुलेशन करें तो इस तरीके से गलती ना करें जो अभी मुझसे हो गई थी, ठीक है, वरना आपका आंसर लेट आएगा और उसमें समय भी ज्यादा लग जाएगा। तो आप अपनी प्रैक्टिस ऐसी कर लो कि कोई गलती ना हो। अब देखते हैं अगला सवाल।
अगला प्रश्न है, एक सिपाही एक चोर का पीछा करता है जो उससे 200 मीटर आगे है। अब देखो, ये सिपाही हो गया और ये चोर हो गया। जो चोर है सिपाही से 200 मीटर आगे है, ठीक है, 200 मीटर आगे है। अब सिपाही और चोर 8 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 7 किलोमीटर प्रति घंटा की, यानी कि सिपाही की जो चाल है वो 8 किलोमीटर प्रति घंटा है, चोर की चाल 7 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, ये है। अब देखना, सिपाही की चाल 8 है, चोर की 7 है, सिपाही की ज्यादा है, एक समय पे आकर के सिपाही चोर को पकड़ ही लेगा। तो इसको करने का तरीका क्या है, जब एक ही डायरेक्शन में जाएं, एक ही डायरेक्शन में भागें, या कोई गाड़ी एक ही डायरेक्शन चले तो उनकी चालों का अंतर कर लेते हैं, तो अंतर आ जाएगा 1 किलोमीटर प्रति घंटे का, यही तो अंतर आ जाएगा। तो एक चीज इसमें ध्यान रखना कि हमारे पास जो चाल है वो किलोमीटर प्रति घंटे में है और आंसर मिनट में पूछ रहा है, ठीक है। तो हम चाल को क्या करेंगे, किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेंगे। तो चलिए, जो दूरी है वो कितनी है हमारे पास, 200 की, अंतर कितना है चाल का, 1 आया है। इसे किलोमीटर प्रति घंटे वाली चाल को, ये 1 किलोमीटर प्रति घंटा ना, इसको हम मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे, छोटी यूनिट में चेंज करेंगे तो पांच बट्टे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, ये बात मैंने आपको बताई थी, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब देखना 200 बटे में पांच एक कम पांच, और जो तीसरी संख्या ये कहां पहुंच जाती है, मल्टीप्लाई में ऊपर पहुंच जाती है ये, ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब इसी को कटा लेना है, बस आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा। चलो 18 दुने का मल्टीप्लाई करते हैं, 18 दुने का 36 और 2 जीरो, 3600 हो गया ये, 18 दुने का 36 और 2 जीरो 3600 हो गया। डिवाइड क्या करना है हमें, 5 से करना है। 5 से इसमें जब हम डिवाइड करेंगे तो देखो कितनी बार जाएगा, 5 से कटाता हूं, पांच सत्ते पैंतीस, एक बचेगा 10, पांच दुने का 10, एक जीरो, ये 720 बार में गया। तो ये 720 बार में गया तो 720 ये सेकंड निकल के आई है। भाई हमने क्या किया था, किलोमीटर प्रति घंटे से मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए मीटर प्रति सेकंड, तो ये सेकंड निकल के आई है 720। तो कितने मिनट में 720 सेकंड होती है भाई, कितने मिनट में नहीं मालूम, अगर आपको नहीं भी मालूम है ना तो एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, 60 से डिवाइड कर दो, 0 से 0, 6 से कटा दो 12 बार में, यानी कि 12 मिनट लगेंगे भाई। बी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। तो अगर किसी को ये प्रश्न नहीं आते हैं तो उनके पास तक वीडियो को आप शेयर कर दीजिए ताकि उनकी तैयारी भी अच्छे से हो, वो भी समझ जाए। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।